आज मैं बैठे बैठे सोच रही थी मैं क्या बनाऊँ, तभी मैंने देखा पिताजी ने कुछ बैगन लाए थे, वो भी छोटे आकार के थे तो मैंने इन बैगन को धुल कर इन्हें चार हिस्सों में काट लिया, मगर इन्हें अलग नहीं किया है। अब एक कढ़ाई में मैं तेल डालकर इन बैगन को भून रही हूँ, एक अच्छी सी सब्ज़ी बनाऊँगी। बैगन को अच्छे से पका लें, जब एट्टी परसेंट पक जाएगा तो हम बैगन को एक बर्तन में निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में जो बचा हुआ तेल है, थोड़ा सा और तेल ऐड करके इसमें कुछ खड़े मसाले, जीरा, तेज़पत्ता और बड़ी इलायची डालकर, प्याज डालकर भूनेंगे। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर भूनेंगे। उसके बाद लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी व दो कटे हुए टमाटर डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इन टमाटर को गलने तक अच्छे से ढककर पकाएँगे। जब टमाटर हमारा गल जाएगा, हल्के से कलची से हम इसे हल्का हल्का दबा देंगे ताकि इसका जो अब इसमें मैं दो चम्मच मूंगफली का पाउडर, थोड़ा सा और गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें जो बैगन फ्राई किया था उसे डालकर ढक कर दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएँ। ज़रूरत पड़े तो आप पाँच से सात मिनट तक पकाएँ। जब ग्रेवी गाढ़ा हो जाए, बैगन में मसाले अच्छे से मिल जाएँगे, तब हम इसे आँच से उतारेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ धनिया पत्ती लिया, उन धनिया पत्ती को बारीक काट के इसके ऊपर डाल दिया है ताकि धनिया पत्ती की महक अच्छे से हमारे बैगन के अंदर आ जाए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you watching for this video.